हेलो गाईज आप सभी का बाला की रसोय यूठुटूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेस्पी है मोटी लाल मिर्ची का अचार बनाना तो आए बनाते हैं मोटी लाल मिर्ची का अचार अचार बनाने के लिए ये हमने 200 ग्राम मोटी लाल मिर्चि ली है, दो चमच हमने नमक लिए है और एक चमच हमने हल्दी पौडर, दो चमच हमने संफ और दो चमच हमने मेथिदाना लिया है और दो चमच हमने राई और दो चमच हमने जीरा लिया है और एक छोटा चमच हमने लाल मिर्ची पॉडर लिया है और एक चमच हमने सिरका लिया है और ये मैंने दो बड़े सर्वी स्पून तेल लिया है तो आई ये बनाते हैं मोटी मिर्ची का अचार मैंने एक सोस पैन लिया है अब मैं इसमें ये सोंफ नेफी दाना जीरा और ये राई डाल दूँगी इन्हें में रोष्ट कर लूँगी ये हमारे मसाले रोष्ट होने लगे है और ये हमारे मसाले गुन चुके है और कैस को में बंद कर दूँगी और इन मसालों को एक लेक में निकाल लूँगी और इस मसाले को मैं ठंदा होने दूँगी जब तक ये हमारे मसाले ठंडे होते हैं तब तक मैं ये मिर्ची में चीरा लगा लेती हूँ मिर्ची को मैंने अच्छे से धोके और धूप में सुखा लिया है मैं इनके बीज नहीं निकालूँगी मैं इसी परकार से चीरा लगाऊंगी इसमें मिर्ची में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए नहीं तो अचार खराब हो सकता है ये बिल्कुल जटपट बनकर तियार हो जाता है अचार ये मसाला हमारा ठंडा हो चुका है अब मैं इसे मिक्षी के जार में डाल दूँगी और इसका बारी पोडर बना कर तियार करूँगी और ये हमारा मसाला कितने अच्छे से पिसकर तियार हो चुका है मैं पलेट में निकाल लूँगी अब मैं इस मसाले के अंदर ये नमक डाल दूँगी साथ ही लाल मिर्ची पोडर डाल दूंगी और ये हल्दी भी डाल दूंगी इसमें में इसे मिक्स कर लूँगी मैं अच्छे से ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है अब मैं इसके अंदर दो चमच ओल डालूँगी ओल को मैंने पहले से ही गरम कर लिया था और ये ठंडा हो चुका है अब मैं इसमें दो चमच ये ओल डाल दूंगी और साथ ही मैं ये एक चमच मेंने सिर्का लिया है ये भी सी में डाल दूंगी आप चाहे नीम्भू का भी इस्तमाल कर सकते हैं या आमचूर पॉडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं मैंने यहां पे सिरके का इस्तमाल किया है और अब मैं इसे हाथ से मिक्स कर लूगी यह हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो छुका है अब मैं इस मसाले को हरी मिल्च के अंदर भर दूँगी मिर्ची को अच्छे से दबा कर भरूंगी मैं और इसी परकार से मैं अपनी सारी मिर्ची को भर कर तयार कर लोंगी और ये हमारी सारी मिर्ची भर कर तयार हो चुकी हैं और अब मैं ये मिर्चीको इस डब्बे के अंदर डाल दूंगी मैं मिर्ची पे थोड़ा सा ओईल डालूंगी और टब्बे के अंदर डालती जाऊंगी और ये मैंने सारी मिर्ची को इसमें डाल दिया है और अब मैं ये बचाओं और ये मैं ये मैं ये बचाओंगी पर ये मैं ये बचाओंगी और ये मैं ये बचाओंगी रालती जाएंगी जाएंगी बचाओंगी